के करें लगड़ों करें वीडियो देखें जरूर सो हेलो गाइस वेलकम एंड वेलकम बैक टू आप दिस व्लॉग वीडियो सो गाइस आज हम आपको लेक चलते हैं हमारे घर के बगल में प्लॉट है जिसमें ही मम्मी से गार्डनिंग करती हैं उसमें सारी सब्जियां लगा वह सब आपको दिखाएंगे और देखिए क्या मतलब एकडम ताजी ताजी सब्जी हम लोग खाते हैं जिससर की काफी अच्छा टेस्ट रहता है तो गाइस चली चल आपको दिखाते हैं तो लेट्स कंटीनू इस व्लॉग तो आप देख सकते हम सब आगा हैं यह यह आपको जापको आपको आपको सब्सक्राम कर देख सकते हैं अच्छाम को खाते हैं को बहुड कि आपको लगा हुड साहद आप जानते होंगे इसमें चोटे-लाइस पूल कह सकते हैं मतलब जैसे बीजोती हुसी तरह से यह देखिए चोटे चोटे यह लगे हुए इसी को ऐसे सूख मलब बनाते हैं तोड़ा सा मसाले उसाले डाल के अच्छा लगता है इसका टेस्ट और यह तो चलिए चलते हम आगे और देखते हैं क्या-क्या है यह देखिए यहां पर ऐसे बीन्स लगी हुई है बीन्स सेम बोलते हैं इनको साइध हमारे हां सो गाइस देख सकते हैं यह लगी हुई है ऐसे आप क्या बोलते हैं आप कमेंट करके हमें जरूर बताइए कि यह क्या है और इसो क्या कहते हैं चलिए और देखते हैं क्या-क्या है यह यह देखिए रहा है लोकी का पेड इसमें लगती है लोकी तो आप जानते ही होंगे अभी फिलाल लगी हुई है देखी दिखाते हैं आपको यह रही लोकी और वाकी आपके धर क्या कहते हैं सो आप बता सकते हैं और यह देखिए यह इसका पेड़ रहा इतना बड़ा सा यही सब है यहां पर और इसे तरोई भी लगी ह पार हैं उधर साइड यह तो रोई उसका पेड़ जो है सूख गया है और देखिए यह थोड़ा पपीता पीता लगा हुआ यहां पर यह देखिए पेड़ काफी बड़े हो रहा है धीरे धीरे अभी हमें पपीता खाने को मिलेगा गाइस यह देखिए यह लहसुन लगा यह देखिए यह बिंडी के पेड़ है आप लोग में शायद नहीं देखाऊगा बिंडी इस तरह होती यह देखिए यह लगी हुए यह बिंडी यह बिंडी इसी तरह होती इसी तरह पेड़ में लगती है हम आपको दिखा रहे है और देखिए आगे चलते हैं अब क्या क्य यह देखिए इसको मैं भी नहीं समझ पा रहा हूँ यह किस चीज का पेड़ है बाकी तो यह मम्मी जानती है इसमें क्या होता है यह रहा बैंगन का पेड़ और यह यह साइड मेथी है सोया मेथी जिसको उगते हैं यह वही है और यह रहा चने वसाग जो कि चना आप खाते हैं यह इसी में उगता है अभी तो बहुत चोटे चोटे हैं जब बढ़ा हो जाएगा तो इसमें चना लगेगा और देखिए यह करेले का पेड़ है करेला इस तरह उगाया जाता है और यह रहा यह देखिए बीन्स का पेड़ और यह रही बीन्स इस तरह उती हैं देखिए दो तरह कि यहां पर बीन्स लगी हुए है एक तो वह ग्रीन कलर की थी और एक यह हमारा ब्लैक कलर की देख सकत है थोड़ा blackish color में है और बाकी दिखते ये बैंगन के पेड़ लगे हुए है ये रहा सरसों सरसों है अच्छा खासा ऐसा ही है सारा कुछ और ये दिखते बैंगन के अच्छे खासे पेड़ लगे हुए बैंगन ही दिखाते है आपको जोए लोग में करें दो जोए रोग में सब्सक्राइब करिये एपर दो करिये और देग इस ड्लाग में अने के दिये तुम कुछ कहना जाओगे क्या को होगे हार्दिक पांडिया नहीं बोलो लाइक और सब्सक्राइब वीडियो देखे जरूर यह देखिए गाइस यह सब पठाके फुटा रहे हैं खतम हो गई यह मेरे हाथ में यह यह बैला गया है है मुहमती जलाग रगल उससे सही रहे हैं ठेखो ना ठेख देंगे ना आराम पी मतों में जल्दी राजी नहीं रहे हैं यह देखिए पठाके पुटाने जा रही है यह भी अब एक्सपेरेंस लेंगे कैसा है देखिए ना इससे लगा आपको गदाएंगे रहे हैं यह प्याप पहली बार एक्सपेरेंस किया है यहां प्या कैसा लगा आपको चलो यह लेट हो रहा है कैसे रहे है दिवाली आपकी जो कह रहा है लड्डू पड़ाई कैसे लोग रहते यार यहां पर इने चोड़ने गा रहे हैं यह जा रहे हैं अपने अपने घर इधर देखो देख अब जगे गाई निए बाइगा रुको जरा सबर गरो तो गाईज आपको कैसा लगा हमारा यह वीडियो और अगर आप इन सब के बारे में अच्छे से जानना चाहते हैं कि यह कैसे होता है क्या होता है और यह क्या है आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं और आप जो जो हमने पूछा कि इनको आप क्या बोलते हैं वो भी आप बता सकते हो जाइज बने रही है हमारे अगले वीडियो के लिए जाइज मिलते हम अपने नए वीडियो में सू गाइस लाइक अच्छाइब एंड पॉल्वाज कि आपको और हो जए हुआ कि अवाल है